यहाँ पे थेफ्ट का नहीं है, थेफ्ट का यहाँ पे डर रहता है, लेकिन डिपार्टमेंटल स्टोर में ऐसा नहीं होता, क्योंकि रिच पर्सन इस तरीके का जनरली काम नहीं करते और उन पे कैमरा वगैरह फैसिलिटी वगैरह वो देखते रहते हैं, तो इस तरीके से रहता है। बाकी थेफ्ट का तो यहाँ भी खतरा है, लेकिन पॉइंट नहीं लिखा मैंने, ठीक है। तो हमने अभी क्या देखा, दो पॉइंट देखा सिर्फ, एक डिपार्टमेंटल स्टोर के फीचर, किस तरीके से डिपार्टमेंटल स्टोर बनाओगे और उसके एडवांटेज और उसके डिसएडवांटेज, बहुत सारे पॉइंट हो गए। इसके बाद हमने देखा सुपर बाजार का फीचर, उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज। अब मैं सबसे पहले डिसएडवांटेज की बात करूंगा, दोनों का कंपेयर करते हैं। आप इसके बीच में डिफरेंस भी बता सकते हो, इजीली बताया जा सकता है। अब देखो आप बता सकते हैं, हम डिफरेंस अगर मैं बताऊं तो डिपार्टमेंटल में रिच पर्सन के ऊपर ध्यान दिया जाता है और यहाँ पे, यहाँ पे आपका हाई प्राइस होगा, यहाँ पे लो प्राइस होगा, यहाँ पे सारी चीजों को बेचा जाएगा, यहाँ पे सिर्फ फूड आइटम को बेचा जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका मेनली और क्या देखें, यहाँ पे और डिफरेंस की बात करें तो बेनिफिट ऑफ स्पेशलाइजेशन है, यहाँ पे बेनिफिट ऑफ स्पेशलाइजेशन नहीं मिलेगा। तो एक बार हम ना डिफरेंस भी बुक से देख लेंगे, तो ऐसा नहीं है जब आप सारे पॉइंट एडवांटेज डिसएडवांटेज करोगे ना तो डिफरेंस तो आप बस एक रह जाता है कि आपको करना है, लेकिन एग्जाम में बहुत आते हैं आपके डिफरेंस, तीन चार पॉइंट पांच पॉइंट ऐसे आ ही जाते हैं डिफरेंस वाले, तो आपको ये हमेशा याद रखना है। फीचर की चलो एक बार रिवाइज करते हैं फटाफट क्विकली। फीचर, फीचर में क्या क्या है बताओ। मैनी डिपार्टमेंट समझ में आना चाहिए क्योंकि इसके एक्सप्लेन भी करना है, पढ़ना है आपने। Many department in one roof, समझ में आ रहा है। ऑल काइंड ऑफ थिंग्स, सभी प्रकार के आइटम वहां मिलेगा आपको। आपका बिग सिटी दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, जिसके मैंने एग्जांपल दिया मेट्रो सिटी में, यहाँ पे बिग सिटी के जगह पे मेट्रो सिटी भी लिख सकते हो आप। प्रोवाइड मैनी फ्री सर्विसेज, बहुत सारी सर्विसेज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाता है। एफिशिएंट सेल्समैन, सेल्समैन बहुत एफिशिएंट होते हैं क्योंकि वहां पे सब मान लो रिच अगर आते हैं तो वहां पे बड़े ध्यान से कस्टमर से कैसे बात करना, उनको सब कुछ सिखाया जाता है। इसके बाद good quality of product, product की क्वालिटी जनरली और जगह से बहुत हाई रखा जाता है हमारा। इसके बाद डिपार्टमेंटल स्टोर कैसे बनाओगे, सबसे पहले लोकेशन देख लो, वहां के आप फैसिलिटी देख लो। अब ये दोनों डन हो गया, अब आपको सजाना है वहां पे। उसके बाद क्या करना है, सेल्स प्रोसीजर तैयार करना है। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट को वहां पे रख लो और आपका डिपार्टमेंटल स्टोर क्या होगा, चलने लगेगा, ठीक है। फीचर की मैं बात करूं तो सबसे पहला feature, sorry advantage, large scale पे बिजनेस किया जाता है, बहुत ह्यूज कैपिटल लगता है। बेनिफिट स्पेशलाइजेशन होता है यहाँ पे, यहाँ पे कैश सेल्स किया जाता है यहाँ पे नॉर्मली।
इजी टू एडवर्टीजमेंट है, होम डिलीवरी है, शॉपिंग फैसिलिटी है, नो फियर फॉर चीटिंग, यहाँ पे आपको डर नहीं होता कि आपके साथ धोखा होगा। डिसएडवांटेज की बात करें तो वही सेम चार पॉइंट, ह्यूज कैपिटल, क्रेडिट में नहीं दिया जाएगा, ऑपरेटिंग एक्सपेंस लग जाएगा, लैक ऑफ अटेंशन, मतलब हम कस्टमर से डायरेक्ट इंटरेक्ट नहीं हो पाएँगे, ठीक है। इसके फीचर की बात करें तो सबसे पहले डेली यूज वाला सामान बेचेगा, सस्ता सामान बेचेगा ये, है ना, और इसका होता है मिडिल क्लास, और आपका यहाँ पे मैन बिग सिटी के अंदर होगा, और फ्रीडम टू चॉइस, ये पॉइंट आप इसमें लिख दोगे, ठीक है। इसके बाद एडवांटेज, और इसके देखो काफी सारे सिमिलर पॉइंट है, और लास्ट था हमारा डिसएडवांटेज जो चार पॉइंट था उसमें, इसमें यही। अब जिसका जो पॉइंट रह गया आप नोट करिए, फिर मैं लेके चलूँगा मॉल, चेन और आपका मेल ऑर्डर, ठीक है। है किसी का रह गया तो नोट करिए आप।